एक Repetition को परफॉर्म करने में कितना सेकंड आपने लेना चाहिए। फॉर एग्जांपल अभी मैं डम्बल ओवरहेड प्रेस कर रहा हूँ तो इसमें जो Repetition की शुरुआत है वो ऊपर से शुरू होती है। जब भी वेट ग्रेविटी की ओर आ रहा है तब आपको वेट को कंट्रोल करना है, क्योंकि यहाँ पे आप वेट को कंट्रोल कर रहे हो। फॉर एग्जांपल अगर आप बहुत फास्ट लेकर आ रहे हो तो वेट आपको कंट्रोल कर रहा है, ना कि आप वेट को। तो आपको वेट कंट्रोल करना है, इस बात का ध्यान रखो। और जब भी आप वेट को ग्रेविटी के अगेंस्ट लिफ्ट कर रहे हो तो आपको कुछ इस तरीके से लिफ्ट करना है। अभी मैं आपको सही तरीके से पूरा रेप करके बताता हूँ। One two three, one second pause, one two. तो आपका टोटल जो रेप है वो रहना चाहिए सिक्स सेकेंड के आसपास। अभी ये सेम चीज lat pull down, bicep, tricep हर एक एक्सरसाइज में अप्लाई होती है। फिर आप स्क्वाट करो, डेडलिफ्ट करो, लैट पुल डाउन करो, सीटेड रो करो, हर इसमें आपको सेम टिप्स अप्लाई करना है। एंड I hope आपको ये टिप्स एंड ट्रिक्स बहुत काम में आएंगी एक Repetition को परफॉर्म करने में। Hope it helps, please share.